हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन ऐसा लाएंगे जो कि CTET परीक्षा बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। बालक का विकास परिणाम है ए वंशानुक्रम का, बी है वातावरण का, सी है वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंतःक्रिया का, डी है आर्थिक कारकों का। तो क्वेश्चन पूछा गया कि बालक का विकास का परिणाम क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं बालक के विकास का परिणाम है वंशानुक्रम और वातावरण की अंतःक्रिया का। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सामाजिक अधिगम प्रारंभ होता है ए अलगाव से, बी है भीड़ से, सी है संपर्क से, डी दृश्य श्रव्य सामग्री से। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सामाजिक अधिगम प्रारंभ किस प्रकार से होता है। बात करते हैं सामाजिक अधिगम है जो कि प्रारंभ होता है या आरंभ होता है वो है संपर्क करने से हो जाता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी, क्योंकि बच्चा जैसे ही समाज के संपर्क में आता है या घर घर के सदस्यों के संपर्क में आता है तो चीजें सीखना स्टार्ट कर देता है। तो आंसर सी हो जाएगा हमारे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक के शारीरिक एवं क्रियात्मक विकास की दिशा होती है ए सिर से पैर तथा शरीर के बाहर से मध्य की ओर, बी है सिर से पैर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर, सी है पैर से सिर तथा शरीर के बाहर से मध्य की ओर, डी है सिर से पैर से सिर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक के शारीरिक विकास व क्रियात्मक विकास की दिशा किस प्रकार की होती है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं बालक के शारीरिक विकास और क्रियात्मक की दिशा की जो विकास की अवस्था होती है, दिशा डायरेक्शन होता है या दिशा होती है जो कि सिर से पैर की ओर होती है और शरीर के मध्य से बाहर की ओर होती है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, परीक्षा के स्थान पर सतत और व्यापक मूल्यांकन गुणवत्ता मूलक शिक्षा के लिए सर्वाधिक उपयुक्त क्योंकि इसमें ए संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाता है, बी है सह संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाता है, सी है मूल्यांकन सतत एवं व्यापक क्षेत्रों का होता है, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि परीक्षा के स्थान पर सतत और व्यापक मूल्यांकन गुणवत्ता मूलक शिक्षा के लिए अधिक उपयुक्त है क्योंकि इसमें, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो उसकी बात करते हैं कि परीक्षा के स्थान पर सतत और व्यापक मूल्यांकन करने और गुणवत्ता मूलक शिक्षा के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त होता है कि संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाए और सह संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाए। मूल्यांकन सतत और व्यापक दोनों क्षेत्रों का होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा आंसर ही करेक्ट हो जाएगा, इसका अकॉर्डिंग हमारा डी उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्याजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है। क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है। ऑप्शन देखेंगे, ए है सामाजिक संरचना, बी है अनुभव, सी है संतुलनीकरण, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्याजे की बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करती है प्याजे जी की जो सामाजिक संरचना के बारे में नहीं बताया गया है, यह है सामाजिक संरचना के बारे में चॉम्स्की ने बात की है, तो इसका आंसर यह करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए, टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है? कथन नहीं है पूछा गया है। ऑप्शन देखेंगे, ए है विकास अंतःक्रिया का फल है, बी है विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, डी है विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि विकास के लिए या विकास के बारे में सत्य नहीं है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं यहाँ पे विकास है जो कि एक अंतःक्रिया का फल है, विकास एक व्यक्तिगत श्रृंखला भी है, अनुगामी है, और विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया भी है, जो कि विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर नहीं होता, विकास हमेशा सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। तो आंसर करेक्ट होएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फ्रायड, प्याजे एवं अन्य मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व विकास की विभिन्न अवस्थाओं के संदर्भ में व्याख्या की है, परंतु प्याजे ने यह कहा है कि विकास की अवस्थाएं वातावरण ने निर्धारित होती हैं। बी ए कहा है कि शैशवावस्था के अनुभव ही अधिक प्रभावित हो करते हैं, बाकी अवस्थाओं के सीमित प्रभाव होते हैं। सी है विभिन्न अवस्थाओं को समझाने के लिए संज्ञानात्मक बदलाव के बारे में कहा है। डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा कि फ्राइड, प्याजे एवं अन्य मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व विकास की विभिन्न अवस्थाओं के संदर्भ में व्याख्या की है, परंतु प्याजे ने किस प्रकार से की है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, प्याजे जी ने कहा है कि विभिन्न अवस्थाओं को समझने के लिए संज्ञानात्मक बदलाव के बारे में कहा है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? ए अभिभावक अभिभावक एवं अध्यापक का, बी है सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारकों का, सी है वंशानुक्रम एवं वातावरण का, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि मानव विकास किन दोनों या किन दोनों की योगदान का परिणाम है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं, मानव का जो विकास होता है उनका जो योगदान है जो कि वंशानुक्रम व वातावरण का है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम निरोगिता का लक्षण है। ए भागने की प्रवृत्ति होना, बी अशांत ऊर्जावान एवं दुष्शंक होना, सी है अवधान संबंधी बाधा विकार, डी है अभिप्रेरणा का अभाव। तो क्वेश्चन पूछा गया कि अधिगम निरोगिता का लक्षण क्या है, या क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करते हैं अधिगम निरोगिता होती है पढ़ने से संबंधित होती है, जिसकी बच्चा पढ़ने में कठिनाइयां महसूस करता है। जैसे बात करते हैं यहाँ पे कि यह अवधान संबंधी बाधा विकार होता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा, क्योंकि बच्चे में क्या इसका क्या ध्यान नहीं लगता पढ़ाई में, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मुरे ने एक परीक्षण की रचना करके इतिहास रचा रच दिया, वह क्या है? ए है स्याही धब्बा परीक्षण, बी है वाक्य पूर्ति परीक्षण, सी है विषय आत्मबोधन परीक्षण, डी है मूल्यांकन मापनी। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि मुरे ने एक परीक्षण की रचना करके इतिहास रच दिया है, वह क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं मुरे ने विषय आत्मबोधन परीक्षण करके इतिहास रच दिया है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व का प्रक्षेपी परिणाम नहीं है? ए है रोसी स्याही धब्बा परीक्षण, बी है टी ए टी, सी है शब्द सहचार्य परीक्षण, डी है सिस्टीन पी एफ परीक्षण। तो क्वेश्चन पूछा गया कि व्यक्तित्व प्रक्षेपी परीक्षण नहीं है, नहीं है पूछा गया, तीन या पॉजिटिव में होंगे और एक नहीं होगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो उसके बात करते हैं यहाँ पे कि रोसी स्याही धब्बा परीक्षण व्यक्तित्व का परीक्षण है और टी ए टी भी परीक्षण है और शब्द सहचार परीक्षण भी है, जो नहीं है हमारा सिस्टीन पी एफ परीक्षण नहीं है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मनोवैज्ञानिकों मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम अपनी आत्मा का परित्याग किया, फिर अपने मन का और फिर अपनी चेतना का। अभी वह एक प्रकार के व्यवहार को सुजयो है कथन था। ए है टिचनर का, बी है बुंट का, सी है वुडवर्थ का, डी है मैकडूल का। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मनोविज्ञान ने सबसे पहले या सर्वप्रथम अपनी आत्मा का परित्याग किया है, फिर अपने मन का और फिर अपनी चेतना का। वह अभी एक प्रकार के व्यवहार को सजोए हुए है या जोड़े हुए है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो यह कथन किसका है, यह कथन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं, यह कथन दिया गया है वुडवर्थ जी ने, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में दोस्तों साथ में शेयर करें। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, मनोलैंगिक विकास में सुप्तावस्था का वर्ष अंतराल संबंधित है। ए है दो से पांच वर्ष का, बी है छह से यौवन तक का, सी है अठारह से बीस वर्षों का, डी है बीस से बाईस वर्षों का। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मनोलैंगिक विकास में सुप्तावस्था का वर्ष अंतराल क्या है या किससे संबंधित है, या क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं यहाँ पे कि छह से यौवन तक का मनोलैंगिक विकास में सुप्त अवस्था का वर्ष अंतराल से संबंधित है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर पर ए शैक्षिक एवं करियर निर्देशन की आवश्यकता है, बी है शैक्षिक करियर एवं व्यक्तिगत निर्देशन की आवश्यकता है, डी है केवल करियर निर्देशन की आवश्यकता है, सी है डी है केवल शैक्षिक निर्देशन की आवश्यकता है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर किस प्रकार की आवश्यकता है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो इसकी बात करते हैं उच्च प्राथमिक स्तर पर शैक्षिक करियर एवं व्यक्तिगत निर्देशन की आवश्यकता है, क्योंकि बच्चा यहाँ पे उच्च प्राथमिक लेवल पर आता है और अपने तरीके से कार्य करना स्टार्ट करते हैं। इसमें मूर्त चिंतन की प्रक्रिया या मूर्त सोचने समझने की क्षमता उत्पन्न हो जाती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विज्ञान में मोनिका की संप्राप्ति अच्छी है लेकिन या किंतु गणित में खराब है, इसका प्रमुख संभाव्य कारण हो सकता है। ए बालिकाएं प्राय गणित में कमजोर होती हैं, बी है मोनिका के माता पिता अशिक्षित हैं, सी है गणित शिक्षण प्रभावी नहीं है, डी है गणित कठिन विषय है। तो जैसे क्वेश्चन बोला कि विज्ञान में मोनिका है जो कि अच्छी है पढ़ने में या संप्राप्ति अच्छी है उसकी, लेकिन या किंतु गणित में खराब है, इसका प्रमुख कारण क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। तो इसकी बात करती है गणित शिक्षण प्रभावी विषय या गणित शिक्षण प्रभावी नहीं हो रहा है जिससे कि उसकी रुचि नहीं लग रही है और उसे सीखने में अच्छा नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, गणित शिक्षण प्रभावी नहीं है, तो आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जिन प्याजे के अनुसार अनुकूलन द्वारा होता है, ए आत्मसातकरण, बी है व्यवस्थापन, सी है अनुभव, डी है आत्मसातकरण ए तथा व्यवस्थापन। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जिन प्याजे के अनुसार अनुकूलन किस के द्वारा होता है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो इसकी बात करते हैं जिन प्याजे के द्वारा जो कि अनुकूलन है वो आत्मसातकरण और व्यवस्थापन के द्वारा होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही में शेयर करें दोस्तों साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, समावेशी शिक्षा उस विद्यालयी व्यवस्था शिक्षा व्यवस्था की ओर संकेत करती है जो ए है केवल बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल देती है, बी है सभी निर्योग्य बच्चों को शामिल करती है, सी है उनकी शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक या अन्य विभिन्न योग्यताओं स्थितियों को ध्यान में रखे बगैर सभी बच्चों को शामिल करती है, डी है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विशिष्ट विद्यालयों के माध्यम से शिक्षा देने को प्रोत्साहित करती है। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा कि समावेशी शिक्षा है उस विद्यालय शिक्षा की व्यवस्था की ओर संकेत करती है जो कि उनकी शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक या अन्य विभिन्न योग्यता स्थितियों को ध्यान में रखे सभी बच्चों को शामिल करती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। चिंतन अनिवार्य रूप से है एक, ए क्रियात्मकता गतिविधि, बी है भावात्मक व्यवहार, सी है संज्ञानात्मक गतिविधि, डी है मनोगतिक प्रक्रिया। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि चिंतन किस प्रकार रूप से या किस अनिवार्य रूप से एक है, क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। चिंतन अनिवार्य रूप से क्या है। तो उसकी बात करते हैं यहाँ पे कि चिंतन मनोगतिक प्रक्रिया है, क्योंकि आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थोड़ा एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। संज्ञानात्मकता के बारे में क्या गलत है? ए है सृजनात्मकता तथा वृद्धि सदैव साथ साथ चलते हैं, बी है सृजनात्मकता में लचीलापन होता है, सी है सृजनात्मकता में यह सार्वभौमिक प्रत्यय है, डी है सृजनात्मकता में अहम का समावेश होता है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सृजनात्मकता के बारे में क्या गलत है, क्रिएटिविटी के बारे में गलत चीज पूछी गई है, क्वेश्चन नेगेटिव में पूछा गया है। तो इस सीटेट में इस पर क्वेश्चन काफी आते हैं, पहले क्वेश्चन को भी, भी पढ़ेंगे, उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे। जैसे कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या गलत है, तो जैसे बात करती हैं सृजनात्मकता तथा बौद्ध वृद्धि सदैव साथ साथ चलते हैं, ऐसा नहीं होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए, जो कि गलत होगा और नेगेटिविटी में क्वेश्चन है तो इसलिए आंसर गलत, सही गलत यही होगा, सही हो जाएगा, ए हो जाएगा। जैसे कि बात करती हैं क्या क्या होता है, तो जैसे कि सृजनात्मकता में लचीलापन होता है, सार्वभौमिक प्रत्यय होता है और हैम का समावेश भी होता है। तो जैसे कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष में शिक्षक एवं विद्यार्थियों के मध्य संप्रेषण होना चाहिए। ए है पाठ्य पुस्तक केंद्रित, बी है विद्यार्थी केंद्रित, सी है शिक्षक केंद्रित, डी है उद्देश्य केंद्रित। तो क्वेश्चन पूछा गया कि कक्षा कक्ष में शिक्षक एवं विद्यार्थियों के मध्य किस प्रकार का संप्रेषण होना चाहिए, कनेक्टिविटी होना चाहिए, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं यहाँ पे कि कक्षा कक्ष में शिक्षक और विद्यार्थियों के मध्य जो संप्रेषण है वो उद्देश्य केंद्रित होना चाहिए। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी, जिससे कि शिक्षक का और बच्चों का टारगेट या उद्देश्य कंप्लीट हो और उसके ही अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 ने 6 वर्ष से 14 वर्ष आयु के विद्यालय कभी न गए अथवा विद्यालयी शिक्षा अधूरी छोड़ने वाले बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने हेतु ए विशेष पाठ्यक्रम लागू करने पर जोर दिया है, बी है विशेष प्रशिक्षण लागू करने पर जोर दिया है, सी है अलग से विद्यालय खोलने की बात कही है, डी है अलग से शिक्षक नियुक्त करने की बात कही है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षा का शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 में जो कि 6 वर्ष से 14 वर्ष के बच्चों के लिए विद्यालय कभी न छोड़े गए अथवा विद्यालय शिक्षा अधूरी छोड़ने पर या छोड़ने वाले बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए क्या किया गया है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसकी बात करते हैं तो राइट टू एजुकेशन 2009 में यह कहा गया कि, कि विशेष प्रशिक्षण लागू करने पर जोर दिया गया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षक को क्रियात्मक शोध का ज्ञान होना चाहिए क्योंकि वे ये इसके माध्यम से बच्चों की समस्या की पहचान कर सुधार करने का कौशल विकसित कर पाएंगे, बी ए अपना स्वयं का विकास कर पाएंगे, सी ए बच्चों को प्रभावी ढंग से पढ़ा पाएंगे, डी ए शोध करना का कौशल विकसित कर पाएंगे। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षक को क्रियात्मक शोध का ज्ञान होना चाहिए क्योंकि क्योंकि इसके माध्यम से बच्चों की समस्याओं की पहचान कर पाएंगे और उनका सुधार करने का कौशल विकसित कर पाएंगे। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, निष्पत्ति बुद्धि लब्धि या निष्पत्ति लब्धि या ए क्यू का सूत्र क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसकी बात करते हैं, A Q equal to M A upon C A into hundred, B A Q is equal to C A upon E A into hundred, C A A Q C A upon A E A into hundred, D है A Q is equal to E A upon M A into hundred. तो निष्पत्ति लब्धि का सूत्र पूछा गया है, तो उसकी बात करते हैं। निष्पत्ति लब्धि का सूत्र है A Q equal to E A upon M A into hundred. तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों के भाषाई विकास के लिए जरूरी है कि ए उनको अधिक से अधिक अपने विचार व्यक्त करने के अवसर देने चाहिए, बी है भाषाई कौशलों के विकास हेतु गतिविधियों आयोजित की जानी चाहिए, सी है लिखना पढ़ना बोलना तथा सुनाने का अभ्यास करना चाहिए, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बच्चों के भाषा विकास के लिए क्या जरूरी है या क्या करना चाहिए, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं, बच्चों के भाषाई विकास के लिए उनको अधिक से अधिक अपने विचार व्यक्त करने के लिए अवसर देने चाहिए और भाषाई कौशलों को विकसित हेतु गतिविधियां आयोजित करनी चाहिए जिससे उन्हें प्रोत्साहन मिले और लिखना पढ़ना बोलना जैसे सुनने का अभ्यास करना चाहिए। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण कार्य के अंतर्गत निम्नलिखित में से आश्रित चर है। ए अध्यापक, बी है पाठ्यक्रम, सी है छात्र, डी है मूल्यांकन। तो क्वेश्चन पूछा गया कि शिक्षण कार्य के अंतर्गत निम्नलिखित में से आश्रित चर क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं आश्रित चर है यहाँ पे छात्र हो जाएगा, तो आंसर सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण का प्रमुख कार्य है ए है निदान करना, बी है उपचार करना, सी है मूल्यांकन करना, डी है ए बी तथा सी तीनों ही। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण का प्रमुख कार्य क्या है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसकी बात करते हैं, शिक्षण का प्रमुख कार्य है निदान करना, उपचार करना, मूल्यांकन करना। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए बी और सी तीनों ही, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण अधिगम का स्तर होता है ए स्मृति स्तर, बी है अवबोध स्तर, सी है विमर्शी चिंतन स्तर, डी है ए बी व सी तीनों ही। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण अधिगम का स्तर क्या होता है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी बात करते हैं, शिक्षण अधिगम का स्तर है स्मृति स्तर, अवबोध स्तर, विमर्शी चिंतन स्तर। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी ए बी तीनों ही। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, पहले क्वेश्चन पर देखेंगे फिर ऑप्शन देखेंगे।
कक्षा शिक्षण कार्य करते समय विद्यार्थियों को अधिगम हेतु प्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस तथ्य पर बल देना चाहिए? तो ए है विद्यार्थियों के व्यक्तित्व गुणों को विषय में जानकारी रखना, बी है विद्यालयों के या विद्यार्थियों के सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के संबंध में जानकारी प्राप्त करना, सी है विद्यार्थियों की अधिगम शैली की जानकारी रखना, डी है ए बी व सी तीनों पर ही। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा शिक्षण कार्य करते समय विद्यार्थियों को अधिगम हेतु प्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस तथ्य पर अधिक बल या सर्वाधिक बल देना चाहिए, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसके बात करते हैं यहाँ पे कि विद्यार्थियों के व्यक्तित्व गुणों के विषय में जानकारी रखना और विद्यार्थियों की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के संबंध में जानकारी प्राप्त करना, विद्यार्थियों की अधिगम शैलियों की जानकारी रखना। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए बी सी तीनों ही, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में शेयर करें दोस्तों, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर रहे हैं जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, स्पीयरमैन द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत है। ए है मानसिक शक्ति सिद्धांत, बी है एक कारकी सिद्धांत, सी है बहुकारकी सिद्धांत, डी है द्विकारक सिद्धांत। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि स्पीयरमैन द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत क्या है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। जिसकी बात करती हैं द्विकारक सिद्धांत स्पीयरमैन द्वारा प्रस्तुत किया गया है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम एक प्रक्रिया है जिसमें प्राणी ए अपने प्रेरकों की संतुष्टि करता है, बी अपने के वातावरण के साथ समायोजित करता है, सी लक्ष्य प्राप्ति हेतु बाधाओं को पार करने का प्रयत्न करता है, डी है उपरोक्त सभी प्रक्रियाएं करता है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम एक प्रक्रिया है जिसमें प्राणी किस प्रकार से कार्य करता है या किस प्रकार की प्रक्रिया करता है, यह क्वेश्चन पूछा रहा है। उसके बाद करते हैं अपने प्रेरकों की संतुष्टि करता है और अपने व्यवहार के वातावरण के साथ समायोजित करता है, लक्ष्य प्राप्ति हेतु बाधाओं को पार करने का प्रयत्न करता है या प्रयास करता है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा उपयुक्त सभी प्रक्रियाएं करता है, तो डी, डी आंसर हो जाएगा। दोस्तों सेशन हमारा हमारा ये भी समाप्त होता है। वीडियो को लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।